36 गड़ के बलरामपूर में आज 36 गड़ दैनिक वेतन भोगी करमचारी संकी वारशिक बैठक आयोजुत की गए जिसमें हजारों करमचारी अपनी 900 मांगों को लेकर एकत्रित हुए जनपत पंचायद बलरामपूर में हुई इस बैठक में प्रमुक रूप से करमचारीों के नियमिती करन की मांग पर चर्चा की गई इसके साथ ही संभाग अध्यक्ष ने जानकारी दी कि राइपुर में 48 दिनों की सफल हर्ताल के बाद देनिक वेतन भोग्यों को अकास्मिक्ता वेतन का लाब मिला है जिससे करमचारीों को उमीद जगी है कि उनकी और भी मांगे जल्द पूरी होंगी इसके साथ ही उन्होंने ये भी याद दिलाया कि 2008 में भाच्पा सरकार ने नियमितिकरन की मांग पूरी की थी और मौजूदा सरकार से भी करमचारीों को ऐसी ही उमीद है करमचारीों को उनकी मांग पूरी हो सकती है तो हमारी भी मांगे पूरी हो हमें आकस्मिक्ता ने कलेक्टर दर्गा आदेश प्रदान किया जाए केंद्रा और राजस करमचारी है वो सारे करमचारी आए जब 23-23 का आदेश जारी हुआ था कि सभी दैनिक वेतन भूगी करमचारीों जो सरमा युक्त दर्ग में पेमेंट पा रहा है उनको सरम सम्मान की 4000 की रासी दी जाएगी अध्यक्ष का कहना है कि 23 अगस 2023 को पूर्व सरकार द्वारा पारे 4000 की श्रम सम्मान राशी भी अभी तक करमचारीों को नहीं मिली है अगर सरकार जल्द ही उनकी मांगो पर कोई सकरात्म कदम नहीं उठाती तो संग ने उग्र आंदोलन की चेतावनी दी है पूरे मामले को लेकर आपकी कराया हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को जादा जादा शेयर करें और हमारे चैनल खबर विबाग को सब्सक्राइब करना ना भूले